AWAAZ INDIA TV में आपका स्वागत है। इस वक्त देश आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है और इस अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में जगह-जगह कई कार्यक्रम हो रहे हैं। देश की सरकार ने कहा है कि घर-घर तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है। देश की सरकार ने कहा है कि हर घर में तिरंगा लगाया जाए। तो ऐसे इस माहौल में, इस परिप्रेक्ष्य में हम लोग एक महत्वपूर्ण विषय पे आज चर्चा करने जा रहे हैं। हमारे साथ डॉक्टर Suresh Mane सर हैं, जो संविधान तज्ञ हैं, अभ्यासक है, विचारक है, साहित्यिक है, लेखक है, एक अच्छे वक्ता हैं। सर से हम लोग बातचीत करेंगे और आज का बातचीत का अहम विषय जो है वो ये है कि डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर के बारे में जो अक्सर कहा जाता है कि देश की आज़ादी में उनका क्या योगदान है, इस संदर्भ में आज की ये बातचीत है और अलग-अलग डायमेंशंस पे हम लोग चर्चा करेंगे। सर, आपका बहुत-बहुत स्वागत है।
जी।
मेरा सबसे पहला सवाल ये जो है कि कई बार ये सवाल उठता है कि डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर का देश की आज़ादी में क्या योगदान है। तो जब पहली बार लंदन में रॉयल जो गैलरी है वहाँ पे फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होती है और वहाँ डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर रिप्रेजेंट करते हैं उस, अ, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को। और नवंबर 12 1930 की कॉन्फ्रेंस होती है और रामसे मैकडोनल्ड जो, अ, ब्रिटिश पीएम होते हैं वो उसकी अध्यक्षता करते हैं। तो पहली बार बाबा साहब वहाँ देश की स्वतंत्रता की बात करते हैं। तो इस बारे में बताइए कि ये किस तरह का वो एक इंसिडेंस था और क्या हुआ था उस समय।
अमन जी, आपने ठीक कहा बिल्कुल कि बाबा साहब को लेकर अभी भी कुछ लोगों के दिलो दिमाग में गलत धारणाएँ हैं और उसमें से एक प्रमुख धारणा है कि बाबा साहब का आज़ादी के आंदोलन में कोई ठोस योगदान नहीं है। इस तरह का उनके ऊपर इल्ज़ाम भी लगाया जाता है, आरोप भी लगाया जाता है। लेकिन असलियत में कुछ तथ्य और बताते हैं और वो तथ्य आज के इस अपने चर्चा के दौरान अपने सारे तमाम प्रेक्षकों के सामने रखना चाहेंगे कि जैसे कि आपने कहा कि बाबा साहब की सामाजिक राजकीय जीवन की शुरुआत ही होती है 1920 में
हाँ,
और 1920 के बाद कोई बड़ा स्टेप होता है तो लगभग 1928 या 27 का साइमन कमीशन का आना।
राइट।
साइमन कमीशन का जब बाकी तमाम सारे कांग्रेस वगैरह इन्होंने जो विरोध किया था तो बाबा साहब ने और उनके साथियों ने उसका स्वागत किया था, उसका भी एक वजह है। और वो साइमन कमीशन के रिपोर्ट के आधार पर अंग्रेज़ों ने भारत में जो एक कम्युनल डेडलॉक जैसी हालत बनी थी उसको रिजॉल्व करने के लिए और भारत के आज़ादी की तरफ जो बढ़ावा था उस दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम रखा था, जिसके लिए तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस बुलाई गई थी।
हम्म। राइट
ये तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस लंदन में 1930 से लेकर 1932 तक ये तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस चली और बाबा साहब अंबेडकर वो तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में मौजूद रहे।
राइट।
पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के ऊपर गांधी जी और कांग्रेस ने बाइकाट किया था, इसलिए कांग्रेस के कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं थे।
हम्म।
लेकिन सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में गांधी कांग्रेस रिप्रेजेंटेटिव शामिल हुए थे और तीसरी भी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में लगभग बाकी सारे प्रतिनिधि मौजूद थे। और राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के हिस्ट्री में जो रिप्रेजेंटेटिव थे वो अलग अलग तबकों से आ रहे थे, जैसे कांग्रेस की तरफ से, हिंदू महासभा की तरफ से, मुस्लिम लीग की तरफ से, फिर इंडिया के प्रिंसेस स्टेट थे उनकी तरफ से।
हम्म हम्म।
लेकिन अनूठी और हिस्टोरिकल बात अगर कोई थी तो पहली बार भारत के इतिहास में अछूतों को एक अलग आइडेंटिटी के रूप में माना गया था अंग्रेज़ों ने, और उस अलग आइडेंटिटी के तहत बाबा साहब अंबेडकर और दक्षिण भारत के मद्रास के या तमिलनाडु के राव बहादुर रट्टेमल श्रीनिवासन, इन दोनों को अनटचेबल लोगों के प्रतिनिधि के रूप में अंग्रेजों ने इस इसमें शामिल किया था।
राइट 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 ये राइट। राइट।
अब ये शामिल करने के बाद के ऊपर भी पटेल ने क्रिटिसिज्म किया था कि पटेल जी को इतना गुस्सा आया था, बाबा साहब ये बाकी लोग जो गए बुलाए गए थे तो बोले ये क्या है, किसी को चमार को बुलाया, किसी मोची को बुलाया, किसी धोबी को बुलाया, इस तरह का कंडेम वाला स्टेटमेंट पटेल जी ने किया था उस वक्त।
हम्म हम्म
लेकिन अंग्रेजों ने यह समझ लिया था कि Indian National Force, Indian National Congress ये एकमेव नेशनल फोर्स नहीं है, तो दूसरा एक मुस्लिम का एक अलग फोर्स है और अनटचेबल इनका एक अलग फोर्स है।
राइट। हम्म। अलग फोर्स है राइट।
ये अंग्रेजों ने समझकर इसके साथ प्रिंसले स्टेट जो राजा महाराजा थे उनका एक, तो इनके सारे प्रतिनिधि पहली दफा अपने देश के हिस्ट्री में इकट्ठे बैठे और अनटचेबल पहली बार बैठे।
हम्म।
तो ये बड़ी उपलब्धि थी बाबा साहब के राजनीतिक जीवन के लिए या अनटचेबल्स के मुक्ति आंदोलन में।
हम्म।
अब इसमें जो प्लेनरी सेशन में जो बाबा साहब का भाषण है, उस भाषण महाराष्ट्र सरकार ने स्पीचेस एंड राइटिंग की है, उसमें सेकेंड वॉल्यूम में भी है।
हम्म हम्म हम्म।
What Congress and Gandhi have done to the untouchables इसमें भी मिलेगा।
उसमें भी है राइट।
और इन भाषणों में बाबा साहब ने पहले अंग्रेजों को लताड़ा।
हम्म।
लताड़ते हुए बाबा साहब ने कहा कि अंग्रेज नहीं थे तब भी अछूत की हालत यही थी और आज आप है तो भी हमारी हालत ऐसी ही है।
ऐसी थी यस। तब भी ऐसी है।
तो आपके आने से हमें कौन सा फर्क पड़ रहा है? तो आप यहाँ से तुरंत चले जाए, ये अच्छा है।
हम्म।
आप यहाँ से पहले चले जाओ,
हम्म।
हम आपस की बात है, हम हम देख लेंगे,
राइट।
आप पहले देश को छोड़ो।
हम्म हम्म हम्म।
ये जो बाबा साहब का पहला भाषण है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का, जब ना गांधी थे ना कांग्रेस का कोई रिप्रेजेंटेटिव था, तब अंग्रेज भी वो सुनकर हैरान हो गए थे, क्योंकि अंग्रेजों के ऊपर भी बाबा साहब ने वही लांछन लगाया जो यहाँ के ब्राह्मणवादी व्यवस्था के ठेकेदारों के ऊपर लगा रहे थे कि तुम्हारे आने से न आने से हमें कोई नहीं फर्क पड़ा है, हमारी बदतर हालत थी वो वही है, आज भी है, इसलिए आप पहले निकल जाओ, देश को आज़ाद होने दो, हम अपना देख लेंगे।
राइट। हाँ। राइट। राइट।
ये जो बात बाबा साहब की थी, तो इसको कहते हैं कि पूर्ण आज़ादी का सबसे पावरफुल डिमांड अगर किसी ने रखा तो बाबा साहब के ऊपर वो क्रेडिट जाता है।
हाँ। राइट।
लेकिन भारतीय इतिहास में बहुत कुछ दफन है, इस दफन के अंदर ये भी बाबा साहब का नेशनलिस्ट एटीट्यूड ये बड़े पैमाने पे दफन है।
यस। यस।
इसके साथ दूसरा जो पहलू था, बाबा साहब ने कहा कि अंग्रेज़ों को समझाते वक्त उन्होंने कहा कि भारतीय समाज या तब वक्त का समाज ये तीन समाजों का प्रमुख है, एक हिंदू समाज, एक मुस्लिम समाज और तीसरा अछूत समाज।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। और एक हम्म।
और उन्होंने ये अंग्रेज़ों के सामने दिखाया कि अछूत समाज की जो डिमांड्स है वह बिल्कुल इन दोनों से विपरीत है।
हम्म हम्म हम्म। डिफरेंट है।
इसलिए चाहे वो मुस्लिम लीग के प्रतिनिधि बैरिस्टर जिना थे, लियाकत अली खान थे, सर आगा खान थे, या सिखों के मास्टर तारा सिंह थे, या हिंदू महासभा के बैरिस्टर जयकर थे, मुंजे थे, इनसे सभी से हटकर इन्होंने जो डिमांड रखी थी, डिमांड रखने के पहले कहा था कि अछूत एक अलग आइडेंटिटी है, ये हिंदू समाज का ही हिस्सा नहीं है, एक अलग है, और इसलिए उनकी बात अलग सुनी जाए और उनको एक अलग अधिकार दिया जाए।
जी ना। हम्म। हम्म हम्म। राइट। अलग आइडेंटिटी।
उस अधिकार के तहत बाबा साहब ने सेपरेट इलेक्टोरेट और दो वोट का अधिकार, ये दो प्रमुख बातें ये उन फर्स्ट राउंड टेबल conference में रखी थी।
हाँ। हाँ हाँ ड्यूअल वोटिंग राइट। फर्स्ट।
और फिर यहाँ के जो रियासतें हैं उनको लेकर कि इनका इंटीग्रेशन कैसे किया जाए, इस बात को उजाला था।
हुँ, हुँ, हुँ।
और एक कॉन्क्रीट कॉन्स्टिट्यूशन, और कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में भी बाबा साहब ने उस वक्त अंग्रेज़ों को लताड़ते हुए कहा कि आपने संविधान देने का और हम लोगों के चलाने का वो दिन चले गए, आप निकल जाओ, आपका जाने का समय हो गया, आप संविधान की बात छोड़िए, आप निकल जाओ, हम अपना देख लेंगे।
राइट। उस वक़्त कहा था। हाँ, हाँ। हाँ।
तो दो तरह से, एक संविधान बनाने के लिए और एक आज़ादी के लिए बाबा साहब ने स्पष्ट रूप से अंग्रेज़ों को अंग्रेज़ की धरती पर उनकी राजधानी में, और जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हो रही थी, वो जो रॉयल हॉल है, वो रॉयल हॉल आज के हाउस ऑफ लॉर्ड का हिस्सा है, मतलब ब्रिटिश पार्लियामेंट का हिस्सा है।
दोनों बातें। हाँ। ओके। हिस्सा है।
तो उनके राजधानी में जाके उनके धरती के ऊपर उनके बड़े सर्वोच्च पार्लियामेंट के सदन में ये ठहाका नहीं तो एक प्राइम मिनिस्टर के सामने चैलेंज करने वाली जो बात है वो कहने वाले बाबा साहब थे।
यस। वहाँ के प्राइम मिनिस्टर के सामने। हुँ।
लेकिन दुर्भाग्य से हमारे देश के साथी इस बात को आज भी अमृत महोत्सव में भूलते नजर आते हैं।
भूलते हैं बिल्कुल आज देश के azadikaamritmahotsav है लेकिन बाबा साहब की ये जो बात थी, सबसे पहले राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये बात कही थी जब गांधी नहीं थे, कांग्रेस का कोई प्रतिनिधि नहीं था। और बाबा साहब की इस बात को गांधी जी ने भी त उस समय अ, जब उनकी मुलाकात हुई थी तो एट उन्होंने कहा था कि मैंने सुना है कि आपने बहुत अच्छा प्रभावी भाषण दिया है और देश की आज़ादी की डिमांड की, तो मैं आपका अभिनंदन करता हूँ। बहरहाल अ, ये बात तो आज़ादी के बारे में पहला भाषण उनका जो था राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में। इसके बाद हम लोग सेकंड वर्ल्ड वॉर की जब बात करते हैं, जब सेकंड वर्ल्ड वॉर में जर्मनी जब
नहीं, वो उसकी तरफ जाने के लिए जो गांधी जी का जिक्र है, क्योंकि गांधी जी ने ऑब्जेक्शन लिया था बाबा साहब के पार्टिसिपेशन को लेकर,
हाँ। राइट, पहली बार ऑब्जेक्शन लिया था।
और गांधी जब दूसरी बार गए तो उन्होंने बाकी सभी जो डेलीगेट्स थे उनको रिडिक्यूल किया था कि ये कोई प्रतिनिधि नहीं है, मैं अकेला ही प्रतिनिधि हूँ पूरे देश का।
हाँ। अच्छा। हाँ, मैं अकेला ही हूँ, राइट, राइट।
क्योंकि गांधी जी की ये अडल रवैया वाली भूमिका थी कि Congress represents all sections of Indian society.
हाँ, Yes.
ये उनका जो दावा था उसकी पोल अंग्रेजों ने खोली थी, और अंग्रेजों ने प्रिंसली स्टेट जैसे रियासत है उनके अलग रिप्रेजेंटेटिव, हिंदू महासभा गांधी के साथ नहीं थी, अलग रिप्रेजेंटेटिव, मुस्लिम लीग वो थोड़ी इनके साथ थी, या अछूत थोड़े इनके साथ थे।
यस। हुँ, हुँ। राइट। दिए थे। हाँ, नहीं थे। हाँ, नहीं थी। नहीं।
लेकिन गांधी और कांग्रेस का ये प्रयास था, उससे वो आहत तो ज़रूर हुए थे, लेकिन जब सेपरेट इलेक्टोरेट और डबल वोट ये जब बात मंजूर हुई और जब गांधी अनशन पे बैठे पुणे में येरवडा जेल में, तब बाबा साहब की और उनकी जो मुलाकात है उसके पहले की, तब गांधी ने एडमिट किया कि बाबा साहब आप सही राष्ट्रवादी हो, नेशनलिस्ट हो, आपका पहला भाषण मैंने सुना है, जिसमें आपकी देशभक्ति ओत प्रोत से बिल्कुल फुल है, उसके ऊपर कोई संदेह नहीं है, लेकिन आपकी जो स्वतंत्र मतदार संघ की भूमिका है उससे मैं असहमत हूँ।
कि वही अकेले हैं। हुँ। हुँ, हुँ। हाँ, राइट। हाँ, यस, हाँ। हाँ। हम्म। शंका नहीं है। हम्म। हम्म।
तब बाबा साहब की वो भाषा है कि I have no motherland, बापू मुझे मेरी अपनी माँ समान धरती नहीं है।
I have no motherland. Right.
इस तरह की जो बाबा साहब की डायलॉग है वो उसके बाद आती है।
राइट.
और नतीजा ये हुआ कि गांधी जी ने एडमिट भी किया कि अंबेडकर एक ट्रू नेशनलिस्ट है, लेकिन अनटचेबल्स को डिमांड को लेकर गांधी अडल रवैया लेकर आखिरी समय तक खड़े रहे, जिसका परिणाम फिर जॉइंट इलेक्टोरेट में हुआ, जो आज भी हमारी समस्या है।
यस, आज भी हमारी समस्या है क्योंकि जो हमारे प्रतिनिधि होते हैं वो पॉलिटिकल पार्टी से गुलाम होते हैं, हमारे सच्चे प्रतिनिधि नहीं होते हैं। ये समस्या आज भी है। बहरहाल सर ने काफ़ी अच्छे तरीके से समझाया है कि बाबा साहब का किस तरह का योगदान, किस तरह का उनका रोल रहा है इस सारे समूचे आंदोलन में। हम लोग सेकंड वर्ल्ड वॉर की बात करते हैं। जब द्वितीय महायुद्ध शुरू हुआ 1939 में, तब जर्मनी काफ़ी प्रभावशाली हुआ था और हिटलर का भी प्रभाव काफ़ी था। तो सेकंड वर्ल्ड वॉर में जो बाबा साहब की भूमिका थी कि हमने अंग्रेजों का साथ देना चाहिए, जिसको then देश के बाकी नेताओं ने भी समर-, समर्थन किया था, सपोर्ट किया था, तो उसके बारे में जरा बताइए।
जब सेकंड वर्ल्ड वॉर जो हालात पैदा हुए थे उसमें दो तरह के फोर्सेस का इमर्ज होना एक दुनिया को एक थ्रेट के रूप में आया था, एक नेपोलियन का और एक तरफ हिटलर का।
राइट। हम्म। हम्म।
तो नाजिज्म का जो उदय जिस रफ्तार से हुआ था,
हुआ था। हम्म।
अब वो देखो पीरियड है वो मिड ट्वेंटियथ सेंचुरी का है, और मिड ट्वेंटियथ सेंचुरी में लगभग हर देश में प्रजातंत्र ये नए तरीके से विकसित हो रहे थे, खास करके थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में, मतलब जिसको हम एशियन बड़े कंट्री कहते हैं, उनमें प्रजातंत्र की बागडोर एक बहरती हुई नजर आ रही थी।
हम्म। हम्म। राइट। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
ऐसे वक्त में नाजिज्म का बोलबाला लेकर जब हिटलर हो या मुसोलिनी हो या ये ताकतें जो उभरी थी, वो ताकतों से प्रजातंत्र के लिए जब खतरा मौजूद हुआ था तो पूरी वर्ल्ड ये पोलराइज हुई थी, दो हिस्सों में बट चुकी थी, एक नाजीवाद के समर्थक और एक नाजीवाद के विरोधक।
यस, हाँ, यस। हम्म। हम्म।
अब नाजीवाद के समर्थन के रूप में हम भारत के उस वक्त के हिंदू महासभा, हिटलर के आरएसएस, इन फोर्सों को काउंट कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन ये नाजीवादी जो भी ताकतें उतरी थी, जिसको फैसिस्ट कहते हैं हम लोग, या अभी भी हिस्ट्री में फैसिस्ट करके उल्लेख किया जाता है, तो ये फैसिस्ट ताकतें किसी भी कीमत पर हारनी चाहिए, उनकी हार होनी चाहिए।
हम्म। हम्म, हम्म। राइट। हम्म, हम्म।
इस तरह के ग्लोबलाइज माहौल में बहुत सारे लोगों ने ये भूमिका ली थी।
हम्म, हम्म, हम्म। राइट।
कि हिटलर, मुसोलिनी, ये जो एंटी डेमोक्रेटिक फोर्सेस है, फैसिस्ट फोर्सेस है, इनकी इस विश्व युद्ध में हार होनी चाहिए और इसीलिए अंग्रेज को मदद होनी चाहिए।
राइट। हम्म हम्म हम्म।
बाबा साहब ने यही भूमिका अपनाई थी, क्योंकि Baba Saheb by spirit was a liberal democrat.
Yes
उनका व्यक्तित्व भी था और उनकी वो आइडियोलॉजी भी थी।
यस।
व्यक्तित्व और आइडियोलॉजी इसके बाबा साहब धनी होने के कारण उनका नेचुरली फैसिस्ट ताकतों द्वारा इस वर्ल्ड के ऊपर कब्जा हावी हो, ये कभी भी एक्सेप्ट नहीं करता था।
हम्म। हम्म।
इसलिए उन्होंने अंग्रेजों को साथ देने की बात जरूर कही थी।
हम्म।
लेकिन ये बात कहने वाले इंडिया के बाबा साहब अकेले थे क्या? गांधी जी ने भी तो वही भूमिका अपनाई थी, नेहरू जी ने भी तो वही भूमिका अपनाई थी।
हाँ, वही भूमिका अपनाई।
एक सुभाष चंद्र छोड़कर और सुभाष चंद्र को उस दिशा में मानने वाले आरएसएस वालों को छोड़कर बाकी सभी ने फैसिस्ट ताकतों की हार होनी चाहिए इस तरह की भूमिका अपनाई थी।
हम्म। राइट।
इवन गांधी जी ने तो रिक्रूटमेंट करवाई थी सेकंड वर्ल्ड वॉर में, लेकिन तब गांधी जी के ऊपर कोई आरोप नहीं लगाता है कि इन्होंने अंग्रेजों के ऊपर काम किया।
हम्म।
गांधी जी ने साउथ अफ्रीका में भी तब थे, तब भी उन्होंने अंग्रेजों के लिए मिलिट्री रिक्रूटमेंट का काम साउथ अफ्रीका में किया था, लेकिन गांधी जी के ऊपर कोई आरोप नहीं लगाता।
हम्म।
लेकिन अंबेडकर के ऊपर इस काम के लिए भी कुछ लोगों ने आरोप उठाए, लगाए और बिल्कुल गलत थे। लेकिन यहाँ भी बाबा साहब की जो भूमिका है, जो हिस्टोरिकल है, इसको कई लोगों ने नज़रअंदाज करके बाबा साहब के व्यक्तित्व और उनके योगदान के ऊपर एक बड़ा भारी अन्याय किया है।
हम्म। राइट। अब हम जब बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली पे हम आते हैं और जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनती है, बाबा साहब जब चेयरमैन बनते हैं ड्राफ्टिंग कमेटी के, तो जो रियासत थी, जैसे कि आपने कहा कि उस समय काफ़ी लोगों को रियासत जो थी भारत के अंदर में, क्योंकि भारत पूरा एक यूनियन ऑफ इंडिया नहीं था उस समय, अलग-अलग रियासतें भारत के अंदर मौजूद थी, काफ़ी थी। तो इन रियासतों को इकट्ठा करने का भी एक बहुत बड़ा योगदान जो है, पूरे भारत में समाने का जो योगदान है, वो बहुत बड़ा योगदान बाबा साहब का है, जिसके बारे में भी जिक्र नहीं होता। तो इसके बारे में बताइए कि वो सारी रियासतों को उन्होंने कैसे इकट्ठा लाया?
संविधान सभा में और या 1946 से लेकर 49 तक ये जो संविधान सभा का पीरियड है, उस पीरियड में लगभग अपने भारत देश में 700 से ज़्यादा रियासतें थी, 700 एंड अबाव,
हम्म। अच्छा, 700 सेट्स थे।
700 स्टेट।
हाँ।
इसलिए गुजरात में एक सौराष्ट्र इलाका है, तो सौराष्ट्र मतलब 100 नेशंस थे।
हाँ, सौराष्ट्र इलाका है। अच्छा।
हाँ, 100 nations.
100 nation.
Barrister Mohammad Ali Jinnah वहां से आते, पोरबंदर से, तो वो भी एक प्रिंसले स्टेट था।
हाँ, हाँ। राइट।
और ये सारे 700 से ज़्यादा रियासतों में कुछ लोगों का ये रवैया था कि इन स्टेट्स को ये परमिशन दी जाए कि भारत की आज़ादी के साथ इनको अपना फैसला लेने दो कि इनको इंडिया में शामिल होना या नहीं होना है।
हम्म। यस।
अंग्रेज़ों की भी ये चाल थी, लेकिन बाबा साहब ने शुरू से लेकर ये सारे प्रिंसले स्टेट, राजा महाराजा नवाब के सारे स्टेट, इनको भारत में शामिल होना ही चाहिए, ये इस तरह की भूमिका उन्होंने अपनाई थी।
हाँ। हम्म। हम्म। राइट। अपनाई थी, यस।
इसमें लेकर उनके जो राइटिंग्स है उसमें इसके सबूत मिलते हैं, फेडरेशन वर्सेस फ्रीडम या उनका जो यूनियन ऑफ इंडिया किस तरह से बनेगा, ये जो खास करके राइटिंग है बाबा साहब का, उन्होंने इसमें काफ़ी जिक्र करते वक्त से इंडिया के सिक्योरिटी के हिसाब से आजू बाजू में जो पड़ोसी देश है इनके हिसाब से ये प्रिंसले स्टेट्स इंडिपेंडेंट रहना भारत के लिए कितना खतरा है भविष्य में, इसका बहुत बड़ा जिक्र किया है, बार बार किया है।
हम्म राइट। हाँ। हम्म। देश है, राइट। हम्म राइट। हम्म हम्म हम्म।
और उसका जिक्र करके अगर हमलावर ताकतों ने भारत के ऊपर हमला भी किया तो भारत की दो कैपिटल होनी चाहिए, एक दिल्ली और एक साउथ में, जिसमें हैदराबाद का जिक्र आता था, ताकि कभी भी भारत किसी परकीय ताकतों के अंदर गुलाम नहीं बनना चाहिए।
हम्म। यस हैदराबाद की ज़िक्र आता है। हम्म।
इस तरह की लंबी सोच बाबा साहब ने इन तमाम सारे प्रिंसले स्टेट को इंटीग्रेट करते वक्त बार बार रखी है।
राइट।
लेकिन हुआ क्या, ये प्रिंसले स्टेट्स को भारत के यूनियन ऑफ इंडिया में लाने में क्रेडिट किसको मिला है तो सरदार पटेल जी को मिला है।
सरदार पटेल जी को मिलता है, हाँ।
अच्छी बात है, पटेल जी का भी अपना योगदान है, उसको हम नज़रअंदाज नहीं करते, लेकिन बाबा साहब के योगदान को यहाँ गलत तरीके से फिर एक बार अन्यायकारक भूमिका से बाबा साहब की भूमिका को एक नज़रअंदाज करने की हिस्टोरिकल ब्लंडर, जिसको हम गलती कहते हैं, वो हिस्टोरिकल ब्लंडर कई लोगों से हाथ से हुई है।
राइट। राइट।
और ये जो हिस्टोरिकल ब्लंडर बार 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 जो हुई है, उसका कारण ये है कि कारण बाबा साहब की गांधी और कांग्रेस के खिलाफ वाली जो राजनीति रही या एग्रेसिव पोजीशन रही या अनटचेबल्स को लेकर असर्टिव मूवमेंट या असर्टिव आंदोलन या राइट का आंदोलन, इसको लेकर जो बाबा साहब का आक्रामक चेहरा है या उनका आंदोलन है, इस आंदोलन के कारण गांधी और कांग्रेस के प्रशंसक लोगों ने हमेशा अंबेडकर को अंडर यूटिलाइज किया, उनके कार्य को अंडर एस्टिमेट किया और मैंने शुरू में कहा कि दफनाने का काम किया।
यस। हम्म। हाँ। हम्म यस।
इसके कारण even integration of princely states, इसके बारे में बाबा साहब की भूमिका, मतलब आज का जो वर्तमान इंडिया है वो बनने में अंबेडकर का कितना योगदान है, इस बात को भी उन्होंने नज़रअंदाज किया।
हम्म। हाँ। यस, बाबा साहब को नज़रअंदाज करने की कोशिश हमेशा हुई है, उस समय से लेके अब तक हुई है, लेकिन जो सच्चाई है, जो वास्तविकता है, वो हम आपके सामने ला रहे हैं और काफ़ी ऐतिहासिक तथ्यों के साथ सर हमको ये बातें समझा रहे हैं।
अब हम लोग बाबा साहब के राष्ट्र निर्माण की जो बात थी, जिस तरह से उन्होंने सारे 700 स्टेट्स को इकट्ठा लाने में अपना एक अहम योगदान दिया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, इसके बाद में हम लोग जब देखते हैं कि जब देश बनता है, देश में लगभग 700 साल मुगलों का राज्य रहा, उससे पहले भी कई राजा रजवाड़े आए, लेकिन मनुस्मृति के कानून को किसी ने छेड़ा नहीं। इवन आज़ादी के आंदोलन में कभी आरएसएस ने सहभाग नहीं दिया, लेकिन उस वक्त अंग्रेज़ों ने भी मनुस्मृति को छेड़ा नहीं। उनका जो उनके जो कानून थे, हिंदुओं के कानून थे, मनुस्मृति के कानून थे, उसको नहीं छेड़ा। लेकिन आज़ादी के बाद जब हम देखते हैं कि भारत को एक सर्वांगीण राष्ट्र बनाने में, भारत को एक डेमोक्रेटिक सेकुलर राष्ट्र बनाने में, भारत को एक सभी का एक देश बनाने में बाबा साहब का जो योगदान है, इसके बारे में ज़रा बताइए।
इसके बारे में मैं एक ही स्टेटमेंट, एक सदस्य थे संविधान सभा के, उनका नाम है श्यामानंदन सहाय।
हम्म। राइट।
और ये श्यामानंदन सहाय ये संविधान सभा के सदस्य थे और गांधी जी के बड़े भारी भक्त थे।
हम्म।
लेकिन संविधान बनने के बाद उनका जो एक लाइन का स्टेटमेंट है उसमें उन्होंने कहा है, वो रिकॉर्ड पे है, उन्होंने कहा कि the credit for independence goes to Mahatma Gandhi,
hmm.
credit for the independence goes to Mahatma Gandhi, but the credit for the codification of independence goes to worst critic of Mahatma Gandhi, the great doctor Ambedkar.
To Mahatma Gandhi, right. Ambedkar, वाह, बहुत ही जबरदस्त।
अब ये जो श्यामानंदन सहाय का जो स्टेटमेंट है, ये बापूजी के भक्त थे, गांधी जी के भक्त थे, लेकिन उन्होंने सच्चाई को स्वीकार करते हुए कहा कि आज़ादी की लड़ाई का अगर आप श्रेय गांधी जी को देते हो तो आज़ादी के बाद का भारत निर्माण करने का श्रेय आपको किसको देना है?
यस। हम्म।
बाबा साहब अंबेडकर को देना है।
हम्म हम्म।
अब क्यों देना है, क्यों मैं ऐसा स्टेटमेंट उन्होंने किया?
हम्म।
तो इस बात को भी समझते वक्त दो तीन बातें समझनी चाहिए कि आज हर घर घर में तिरंगा वगैरह जो चल रहा है, लेकिन जब संविधान बना, जब ये तिरंगा बना, तो आज जो घर घर तिरंगा लेकर चलो वालों ने कहा था ये तिरंगा हमारा है नहीं, और उनमें से कई लोगों ने अभी तक उसको अपनाया नहीं, अपने इमारतों पर लहराया नहीं, अपने व्हाट्सएप की डीपी नहीं बदले।
हम्म। नहीं है, हाँ, नहीं अपनाया, हम्म।
ये सच्चाई है।
सही बात है।
तो उनका आज का राष्ट्र प्रेम और उस वक्त की भूमिका, खास करके इसके बारे में एम एस गोलवलकर जो दूसरे सरसंघ संचालक रहे, उन्होंने अपने विचारधन किताब में, बंच ऑफ थॉट्स नाम की किताब में, ना तिरंगे को महत्व दिया, ना वोटिंग अधिकार को महत्व दिया, ना भारतीय संविधान को महत्व दिया।
हम्म।
भारतीय संविधान को तो कंडेम करते वक्त उन्होंने कहा था कि ये बहुत जल्दी खत्म होगा, टिकेगा नहीं, वगैरह वगैरह।
हम्म।
लेकिन आज पचहत्तर साल हो गए ना, बाकी देशों का हाल देखते तो पता है।
हम्म। पता।
लेकिन इसमें बाबा साहब को एक आर्किटेक्ट होने के नाते उन्होंने कई बार जब संविधान सभा कुछ अच्छे चीज़ों को एक्सेप्ट करने के हिचकिचाहट कर रही थी, तब बाबा साहब ने आक्रामक होकर अपने कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के आधार पर, अपने संवैधानिक बौद्धिक संपदा के आधार पर पूरे संविधान सभा को मजबूर करवाया।
हम्म। राइट। राइट।
जैसे राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अध्यक्ष, गांधी जी कांग्रेस के नेता, ये कहते थे कि भारतीय संविधान का बुनियादी आधार ये विलेज होना चाहिए, ग्राम होना चाहिए, ग्राम पंचायत होनी चाहिए।
हम्म। हाँ।
बाबा साहब ने उनको ललकारते हुए संविधान सभा में कहा, ये ग्राम और ग्राम सभा ये शोषण का भंडार है, अज्ञान का भंडार है, इग्नोरेंस है, ये डेंस ऑफ इग्नोरेंस है, ये एक्सप्लॉयटेशन का भंडार है।
राइट।
इसके बजाय आदमी, भारत का नागरिक, ये भारतीय राज्य घटना का केंद्र बिंदु होगा, एक फोकल पॉइंट होगा।
हम्म। राइट।
और तमाम सारी भारत की जो भी पुरानी परंपरा है वो एक तरफ, लेकिन आज से ये भारत स्वातंत्र्य, समता, बंधुता और न्याय के आधार पर चलेगा। तो भारतीय संविधान एक भारतीय व्यवस्था का रिकंस्ट्रक्शन का प्रोग्राम है।
यस।
और रिकंस्ट्रक्शन इसका मतलब पुराने चीज़ों को नकार देना, डिस्ट्रक्ट करना, और इसीलिए पुराने किले बाबा साहब ने बहुत ढाए और नया संविधान रूपी भारत का किला बनाया। ये बाबा साहब का बड़ा ऐतिहासिक योगदान है।
जी, बाबा साहब का ऐतिहासिक योगदान है कि देश को एक नया संविधान दिया, एक विधान दिया, सबको वोटिंग राइट्स दिए, तमाम तरीके के उनके योगदान है। तो आज आज़ादी के अमृत महोत्सव में हम लोग बात कर रहे थे कि बाबा साहब डॉक्टर आम्बेडकर का राष्ट्र निर्माण में क्या योगदान है, आज़ादी में क्या योगदान है। तो इस पर आज हमने बात की और आज हमसे बातचीत करते समय डॉक्टर Suresh Mane सर ने काफ़ी अहम बिंदुओं के माध्यम से समझाया कि बाबा साहब किस तरह से सच्चे देशभक्त थे। तो आज इस बातचीत को यहाँ विराम देने से पहले मैं सर से एक अंतिम टिप्पणी चाहूँगा आज़ादी के अमृत महोत्सव के संदर्भ में।
अमृत महोत्सवी साल में बाबा साहब की जो दूसरी परिभाषा है, जो संविधान सभा में उन्होंने आखिरी भाषण में कहा है कि आज से हम राजनीतिक रूप से तो स्वतंत्र हैं, लेकिन क्या आर्थिक और सामाजिक रूप से स्वतंत्र है?
हम्म। राइट। हम्म।
ये सवाल बाबा साहब ने 25 नवंबर 1949 को संविधान सभा में आखिरी भाषण में उठाया।
सभा के भाषण में कहा। हम्म।
और दो तीन दिन पहले इसी बाबा साहब के बात को वर्तमान सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश न्यायमूर्ति चंद्रचूड़, धनंजय चंद्रचूड़, इन्होंने दो तीन दिन पहले कोट किया।
हम्म। हाँ। कोट किया है।
तो जब आज भी वर्तमान सुप्रीम कोर्ट के एक उच्चतम श्रेणी के न्यायाधीश जस्टिस चंद्रचूड़ बाबा साहब की इस बात को याद दिलाते हैं तो इसका मतलब हमने आज भी आर्थिक और सामाजिक स्वतंत्रता और आर्थिक और सामाजिक रूप के लोकशाही या डेमोक्रेसी इसकी तरफ़ जाने का हमारा रास्ता अभी तक पूरा नहीं हुआ है, बल्कि बड़े पैमाने पर वो अधूरा रह गया है।
हाँ। नहीं हुआ है, सही बात। अधूरा है, गैप आई है काफ़ी।
इस बाबा साहब के बात को आज़ादी के अमृत महोत्सवी साल में हर देश के नागरिक ने और सत्ता के पदों पर बैठे हर आदमी ने, संवैधानिक कानूनी संस्था के पदों पर बैठे हुए हर व्यक्ति ने संविधान की ये गरिमा और बाबा साहब की ये बात को भूलना नहीं चाहिए, यही संदेश है।
जस यही संदेश के साथ आज हम इस बातचीत को विराम देते हैं। उम्मीद है कि आज के इस बातचीत के माध्यम से बाबा साहब के योगदान को समझने में आप ये बातचीत आपको सहायक होगी। धन्यवाद।